सब्सक्राइब कर लें। चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को दबा लें, जिससे आपको समय समय पर नोटिफिकेशन मिलती है। ठीक है, तो चलिए आज स्टार्ट करते हैं आज का पहला सेशन अपना जो है। आ, क्लास ये, ये व्हाइट बोर्ड की सहायता से होने वाली थी, बट बारिश खराब मौसम के चलते व्हाइट बोर्ड पे नहीं हो पा रही है, तो जल्दी व्हाइट बोर्ड पे क्लासेस आपको मिलेंगे। फिलहाल आज चर्चा करते हैं बायोलॉजी की। अगर बात की जाए बायोलॉजी की, तो सबसे पहले देखो बायोलॉजी जो ना एक विज्ञान की एक शाखा है। क्या है? विज्ञान की एक शाखा है। लेकिन उसके पहले हमें यह समझना होगा कि विज्ञान किसे कहते हैं, वास्तव में विज्ञान क्या होता है। तो बेटा देखो, विज्ञान या जिसको आप साइंस बोलते हो ना, साइंस का मतलब ही होता है कि जब हम किसी भी विषय का, किसी भी विषय का, समझिए मैं क्या कहना चाह रहा हूँ, किसी भी विषय का जब सुव्यवस्थित यानी कि एक व्यवस्थित ढंग से क्रमबद्ध और सुसंगठित अध्ययन कर लेते हैं तो वही क्या बन जाता है, विज्ञान बन जाता है। एक परिभाषा सुनिएगा, किसी भी विषय का सुव्यवस्थित, क्रमबद्ध, सुसंगठित अध्ययन करने को ही हम क्या कहते हैं, विज्ञान कहते हैं। तो उसी विज्ञान की एक शाखा के रूप में आज हम लोग क्या पढ़ेंगे, बायोलॉजी को पढ़ेंगे। ठीक है, देखो मैंने यहाँ पर लाइन को लिखा है, आप चाहे तो उनको पढ़ भी सकते हैं, लेकिन बहुत ज़्यादा मतलब नहीं है। ठीक है, आप केवल ये समझिए कि अगर आपसे पूछ लिया जाए कि बायोलॉजी क्या होता है, क्या पूछा जाए, बायोलॉजी क्या होता है, तो आप कहेंगे कि विज्ञान की एक ऐसी शाखा जिसके अंतर्गत हम क्या करते हैं, समस्त जीवों का अध्ययन कर लेते हैं, समस्त सजीवों का अध्ययन कर लेते हैं, उसे हम क्या कहते हैं, बायोलॉजी यानी कि जीव विज्ञान कहते हैं। अब क्वेश्चन पूछा जाएगा कि विज्ञान की वह शाखा जिसके अंतर्गत सजीवों का अध्ययन किया जाता है उसे हम क्या नाम देंगे, तो आप क्या टिक करेंगे वहां पर ऑप्शन बायोलॉजी यानी कि जीव विज्ञान आप टिक करेंगे। ठीक है, अगर देखा जाए कि जीव विज्ञान शब्द का सबसे पहले प्रयोग किसने किया था, तो आपको पता चलेगा कि जो जीव विज्ञान शब्द है ना, लैमार्क फ्रांस के रहने वाले थे और ट्रेविरेनस जर्मनी के। अच्छा, कब किए थे, तो 1801 में किए थे, कुछ किताबों में उल्लेख मिलता है कि 1802 में किए थे। ठीक है, तो आप ये कह सकते हैं कि 1801 और 1802, 1801 दो में लैमार्क और ट्रेविरेनस ने बायोलॉजी शब्द का प्रयोग सबसे पहले किया था। ठीक है, अब एक और क्वेश्चन बनता है कि विज्ञान को, विज्ञान की शाखा के रूप में बायोलॉजी को किसने स्थापित किया, तो आप कहेंगे, देखो यहाँ पर लिखा है किसको, अरस्तु को। आप लिखेंगे कि अरस्तु को बायोलॉजी को विज्ञान की एक शाखा के रूप में स्थापित करने का श्रेय जाता है। इसका मतलब अगर आपसे क्वेश्चन पूछ ले कि फादर ऑफ बायोलॉजी पूछ ले, क्या पूछा जाए बेटा आपसे, आपसे पूछा जाए कि फादर ऑफ बायोलॉजी किसको कहते हैं या किनको, किस वैज्ञानिक को कहते हैं फादर ऑफ बायोलॉजी, तो आप किसको कहें, अरस्तु को फादर ऑफ बायोलॉजी कहते हैं। ठीक है, क्लियर है, इसको समझिएगा कि अरस्तु को फादर ऑफ बायोलॉजी कहते हैं। थोड़ा सा आगे बढ़ो यहाँ से देखो, और इसके साथ साथ अरस्तु ने एक और काम किया। क्या काम किया, अरस्तु ने एक पुस्तक लिखी बेटा। अरस्तु ने क्या किया, एक पुस्तक लिखी जीवों का इतिहास। क्या नाम दिया उसको, जीवों का इतिहास। क्या नाम दिया, जीवों का इतिहास। अरस्तु की पुस्तक का क्या नाम था, जीवों का इतिहास। और इसमें अरस्तु ने तकरीबन 500 जीवों का अध्ययन किया। क्या किया, 500 जीव जंतु प्रजातियों के बारे में बताया और किताब का नाम था जीवों का इतिहास। अंग्रेजी में इसको क्या कहते हैं, देखो यहाँ पे आपको दिखा होगा हिस्टोरिया एनिमेलियम। क्या कहते हैं, हिस्टोरिया एनिमेलियम, और इसको हिंदी में कहते हैं जीवों का इतिहास। इसको अरस्तु ने लिखा था। ठीक है, इसी के आधार पे क्या कहते हैं, अरस्तु को फादर ऑफ जूलॉजी, जूलॉजी भी कहा जाता है।
क्या कहते हैं? अरस्तु को फादर ऑफ जूलॉजी भी कहते हैं। अभी हमने पढ़ा था कि फादर ऑफ ये, अ, बायोलॉजी थे, और उसके साथ साथ हम अरस्तु को क्या पढ़ते हैं? अरस्तु को हम फादर ऑफ जूलॉजी भी पढ़ते हैं। ठीक है, चलो एक और बिंदु देखते हैं। अब जो आपका बायोलॉजी है बेटा ना, इस बायोलॉजी को दो हिस्सों में बांटा गया। क्या क्या क्या? बायोलॉजी जो थी इसको दो हिस्सों में बांटा गया। क्या? एक को कहा गया जीव विज्ञान जो था, एक को कहा गया जंतु विज्ञान। समझिएगा, जो जीव विज्ञान था उसमें से एक को कहा गया जंतु विज्ञान और दूसरे को क्या कहा गया? वनस्पति विज्ञान। तो जंतु विज्ञान के जनक तो कौन है? जंतु विज्ञान जो है उसके जनक आपके अरस्तु हैं, लेकिन जो वनस्पति विज्ञान है उसके जनक कौन है? जो आपका वनस्पति विज्ञान है उसके जनक कौन है? थियोफ्रेस्टस है। कौन है? थियोफ्रेस्टस है वनस्पति विज्ञान के जनक। इन्होंने भी अपनी एक पुस्तक लिखी, क्या लिखा? हिस्टोरिया प्लांटेनियम लिखा। क्या लिखा? हिस्टोरिया प्लांटेनम लिखा या प्लांटेनियम ऐसे करके मिलता है, तो स्पेलिंग थोड़ा बहुत एक आध, अ, अ, जो वर्ड है वो आपको मिल जाता है। हिस्टोरिया प्लेटेनम पढ़ा या हिस्टोरिया प्लेटेनियम कहा किसने? थियोफ्रेस्टस की जो पुस्तक थी। ठीक है, अब थोड़ा सा हिस्ट्री देख ले किसका, बायोलॉजी का अगर हिस्ट्री देख ले तो आप देखेंगे ये जो बायोलॉजी शब्द है ना, ये क्या है? ये ग्रीक भाषा के बायो शब्द से बना। किससे? बायो से, जिसका आप अंग्रेजी देखेंगे तो क्या होता है? लाइफ होता है। लाइफ का मतलब क्या? जीवन या जीव कह लीजिए। ठीक है, और जो इसमें, अ, दूसरा शब्द था बायो प्लस लोगस था। क्या था? ऐसा शब्द मिलेगा आपको, बायो और प्लस लोगस, क्या मिलेगा? लोगस। तो बेटा जिन लोगों ने बायो, अ, अ, साइकोलॉजी पढ़ा होगा हमारे साथ, उनको हमने बताया कि साइकोलॉजी में साइकी और लोगस था। तो उस लोगस का मतलब क्या था? स्टडी। क्या? स्टडी यानी कि अध्ययन करना। तो देखो जब हम जीवों का अध्ययन करते हैं, जीवन का अध्ययन करते हैं ना, तो उसको क्या बना दिया गया? बायोलॉजी बना दिया गया। ठीक है, और बात की जाए बॉटनी की बात की जाए तो बॉटनी जो है ना, बॉटनी की बात की जाए तो ग्रीक भाषा के बास्किन शब्द से बना। देखो यहाँ मैंने लिखा भी है, ये आप मैं अंडरलाइन कर दे रहा हूँ, ग्रीक भाषा के बास्किन शब्द से बना। ठीक है, जिसका अर्थ क्या होता है? चरना। तो चरना मतलब क्या? वनस्पतियों से जुड़ा हुआ, इसीलिए तो उसको क्या कहा गया? वनस्पति विज्ञान कहा गया। अब देखो बेटा आपको क्या करना है, आपको लिविंग थिंग्स और नॉन लिविंग थिंग्स के संदर्भ में जानकारी प्राप्त करना है। क्यों? क्योंकि बायोलॉजी में बेटा जितनी चीज़ें हम पढ़ते हैं, जितनी भी बायोलॉजी में हम चीज़ें पढ़ते हैं वो सब क्या लिविंग थिंग्स हैं। सब क्या है? जितनी चीज़ों का अध्ययन करेंगे वो सब लिविंग थिंग्स हैं। तो सबसे पहले तो आपको डिफरेंस करना होगा कि what is the difference between living things and non living things. ठीक है, तो पहले तो आपको ये जानना होगा कि सजीव और निर्जीव में डिफरेंस कैसा, कैसा होता है, कैसे हम पहचानेंगे इनको। तो अगर सजीवों की बात किया जाए ना, तो बेटा ये क्या, ये अपनी स्वयं की प्रकृति बनाते हैं। क्या? देखो यहाँ मैंने लिखा है, स्टेटमेंट लिखा है, आप समझिए, सजीव स्वयं की प्रकृति बनाने वाले होते हैं ना, और स्वयं विकसित होते हैं, और इनके अंदर विनिमय करने वाले संवाद तंत्र होते हैं। क्या होते हैं? इनके अंदर विनिमय करने वाले संवाद तंत्र होते हैं, और ये उद्दीपकों के प्रति इनके अंदर व्यवहार करने की क्षमता पाई जाती है। कोई एक्सटर्नल स्टिमुलस है तो उसके लिए व्यवहार भी कर सकते हैं। कौन? जो आपकी लिविंग थिंग्स होते हैं। लेकिन जो नॉन नॉन लिविंग थिंग्स होते हैं वो व्यवहार नहीं कर पाते हैं एक्सटर्नल स्टिमुलस के लिए, ठीक है, और स्वयं से तो बिल्कुल नहीं कर पाते हैं, उनको कहीं ना कहीं, अ, उसके लिए पुश किया जाता है, तो मे बी कि वह एक्टिविटी कर दे, बट स्वयं से वह कोई एक्टिविटी नहीं कर पाते एक्सटर्नल स्टिमुलस के लिए। तो ये आपने समझ लिया होगा कि भाई हम जीवधारी किसको बोलेंगे, हम लिविंग थिंग्स किसको बोलेंगे। समझना कि जो अपनी प्रकृति का स्वयं बना ले, अपना नेचर स्वयं क्रिएट कर लेना, और जो जिनके अंदर विकसित होने की क्षमता पाई जाती हो, किसी, अ, ऐसा नहीं कि मनुष्य ने किसी को विकसित किया, नहीं, जिनके अंदर स्वयं से विकसित होने की क्षमता पाई जाए ना, और जो क्या करते हो कि जो एक्सटर्नल स्टिमुलस के लिए रिस्पॉन्स करते हो उनको हम क्या कहेंगे, लिविंग थिंग्स कहेंगे, ठीक है। और इसके साथ साथ बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जो लिविंग और नॉन लिविंग थिंग्स में डिफरेंस क्रिएट करती हैं। देखो अगर आप सामान्य शब्दों में जानना चाहते हैं तो कुछ ऐसी वस्तुएँ जिनके अंदर क्या जैविक क्रियाएं, जैसे मैंने लिखा कि वृद्धि हो, प्रचलन हो, श्वसन हो, पोषण हो, प्रजनन हो, ये सारी चीज़ें पाई जाए ना। देखो यहाँ पर मैंने लिखा वृद्धि, प्रचलन, श्वसन, पोषण, प्रजनन, ये सारी चीज़ें पाई जाएँ तो उनको हम क्या कहते हैं, उनको हम लिविंग थिंग्स कहते हैं। क्या कहते हैं? लिविंग थिंग्स कहते हैं, यानी कि सजीव कहते हैं। बस बेटा इतना जानना कि बायोलॉजी में, बायोलॉजी में केवल और केवल लिविंग थिंग्स का ही अध्ययन किया जाता है, नॉन लिविंग थिंग्स का अध्ययन नहीं किया जाता है, ठीक है। चलो आगे बढ़ते कुछ और बिंदु हैं। देखो यहाँ देखो पहला बिंदु मैंने क्या लिखा, कोशिकाएँ शरीर की रचनात्मक व कार्यात्मक इकाई होती है। देखो जो लिविंग थिंग्स की बात करें बेटा, तो जितनी भी लिविंग थिंग्स हैं उनका जो बॉडी स्ट्रक्चर वो किससे बना, सेल से बना होता है। सेल से यानी कि कोशिकाओं से बना होता है। जो लिविंग थिंग्स हैं उनका बॉडी स्ट्रक्चर किससे बना होता है, वो कोशिकाओं से बना होता है। चाहे वो छोटी कोशिका हो चाहे बड़ी कोशिका हो, जैसे भी किसी में कम कोशिकाएं किसी में ज़्यादा कोशिकाएं, लेकिन बना किससे, बना कोशिकाओं से। तो एक क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है, क्या पूछा जाएगा कि शरीर की रचनात्मक व कार्यात्मक इकाई किसको कहते हैं। क्या पूछा जाएगा आपसे, पूछा शरीर की रचनात्मक व कार्यात्मक इकाई किसको कहा जाएगा। देखो रचनात्मक का मतलब जिससे रचना की जाए, रचनात्मक का मतलब क्या, जिससे रचना हुई हो, और कार्यात्मक का मतलब जिससे कार्य किया जाता हो। तो शरीर की जो रचनात्मक और कार्यात्मक इकाई है वास्तव में क्या होती है, वो सेल होती है, यानी कि कोशिका होती है। ये चीज़ किसमें पाई जाती है बेटा, ये चीज़ केवल लिविंग थिंग्स में पाई जाती है। ये जो अब विशेषताएं आप पढ़ रहे हैं ये वास्तव में क्या कहती है, ये लिविंग थिंग्स को डिफाइन कर रही हैं कि कैसे आप पहचानेंगे क्या लिविंग है क्या नॉन लिविंग है। तो कहते हैं कि जो लिविंग थिंग्स है ना वो कैसे कोशिकाओं से बनी होती है, पहली विशेषता इनकी है, ठीक है। उसके बाद देखो, इसके बाद कहा जाता है कि जो कोशिकाएं होती हैं ना उनमें जो जैव पदार्थ पाए जाते हैं, कोशिकाओं में जो जैव पदार्थ पाए जाते हैं उनको हम क्या कहते हैं, जीवद्रव्य कहते हैं। क्या कहते हैं, प्रोटोप्लाज्म कहते हैं, यानी कि जीवद्रव्य कहते हैं, ठीक है। समझिएगा इस बात को, कोशिकाओं में जो जैव पदार्थ पाए जाते हैं उनको क्या कहते हैं, उनको प्रोटोप्लाज्म कहते हैं, यानी कि जीवद्रव्य कहते हैं। और एक वैज्ञानिक है, एक वैज्ञानिक है कौन, जूलियस हक्सले, देखो यहाँ मैंने लिखा है, स्पेलिंग देख लीजिएगा। जूलियस हक्सले एक वैज्ञानिक हैं, वो कहते हैं प्रोटोप्लाज्म जो है वो जीवों की भौतिक, जीवों की भौतिक आधारशिला है, फिजिकल बेस है। जीवों की भौतिक आधारशिला क्या है? प्रोटोप्लाज्म है। आपसे जो क्वेश्चन पूछेगा ऐसे पूछेगा कि निम्न में से कौन सा जीवों का भौतिक आधारशिला है या जीवों की भौतिक आधारशिला किसको कहते हैं, तो आपका उत्तर क्या होगा? प्रोटोप्लाज्म को जीवों की भौतिक आधारशिला कहते हैं। इसके साथ साथ और देखेंगे जो लिविंग थिंग्स होती है बेटा ना, उन लिविंग थिंग्स की सभी की अपनी अलग अलग आकृति और आकार होता है, है ना, उनकी शेप अलग होती है, उनका साइज अलग होता है। जो लिविंग थिंग्स होती हैं उनकी क्या होती है, उनकी शेप और साइज हमेशा क्या होता है, अलग अलग होता है। जैसे हमने कहा ना कि हम चाइल्ड डेवलपमेंट पढ़ते हैं तो उसमें इंडिविजुअल डिफरेंसेस का उल्लेख करते हैं, तो ऐसे ही जो लिविंग थिंग्स है उनकी साइज और शेप दोनों क्या होता है, डिफरेंट होता है, एक जैसे बहुत रेयर केस में मिलते हैं, ठीक है। इसके बाद अगले बिंदु की बात किया जाए तो देखो जितने भी लिविंग थिंग्स हैं, जितने भी लिविंग थिंग्स हैं सभी में क्या जैव रासायनिक क्रियाओं को उपापचय कहते हैं। जो जैव रासायनिक क्रियाएं होती हैं ना, जितनी भी लिविंग थिंग्स है बेटा, उनमें जो भी जैव रासायनिक क्रियाएं होती हैं उन सभी को हम क्या कहते हैं, उपापचय कहते हैं, मेटाबॉलिज्म कहते हैं। क्या कहते हैं? मेटाबॉलिज्म कहते हैं। अब देखा, देखना बेटा, ये जो मेटाबॉलिज्म होती है यानी कि जो उपापचयी क्रियाएं होती हैं, आप ऐसे कह सकते हैं कि जो उपापचयी क्रियाएं होती, क्या जो उपापचय वाली क्रियाएं होती ना, ये टू टाइप्स की होती हैं, जिनको आप अंग्रेजी में मेटाबॉलिज्म कहते हैं। जब आप बायोलॉजी पढ़ेंगे, साइंस पढ़ेंगे बेटा, तो इंग्लिश बहुत महत्वपूर्ण हो जाता है। जिनको आप मेटाबॉलिज्म कहते हैं, जो जैव रासायनिक क्रियाएं होती हैं, वो बेसिकली दो प्रकार की होती हैं, ठीक है। देखो यहाँ मेंशन मैंने किया है कि मेटाबॉलिज्म दो प्रकार की, एक को हम क्या बोलते हैं, उपचय बोलते हैं, या इसको आप उपचयन भी बोल सकते हैं। क्या बोल सकते हैं? उपचयन। और दूसरे को क्या बोल सकते हैं? अपचयन बोल सकते हैं, ठीक है। देखो जो उपचय होता है ना, उसको क्या बोलते हैं? एनाबॉलिज्म बोलते हैं। क्या बोलते हैं? एनाबॉलिज्म। उपचय वाला जो होता है उसको अंग्रेजी में क्या बोलते हैं? एनाबॉलिज्म बोलते हैं। और ये बेटा कैसा, ये कंस्ट्रक्टिव होता है। जो एनाबॉलिज्म होता है वो कैसा होता है? कंस्ट्रक्टिव होता है। इसका मतलब क्या कि निर्माण करता है। किस चीज़ का निर्माण करता है? जैसे आपके अंदर भोजन का निर्माण कर देना, आपके अंदर भोजन का निर्माण कर दे, प्रोटीन का निर्माण कर दे, वसा का निर्माण कर दे, जो सारी चीज़ें हमारे अंदर निर्माण होती हैं वो क्या है? वो सब मेटाबॉलिज्म के अंतर्गत एनाबॉलिज्म की क्रियाएं हैं, यानी कि उपचय हैं। और कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो हमारे अंदर निर्माण न होकर विध्वंस होती हैं, जो डिस्ट्रक्टिव होती हैं। कैसे होती हैं? डिस्ट्रक्टिव होती हैं। उनको हम क्या बोलते हैं? उसको कैटाबॉलिज्म बोलते हैं। क्या बोलते हैं? कैटाबॉलिज्म बोलते हैं, यानी कि अपचयन या अपचय बोलते हैं। अब सोच रहे होंगे आपकी सर ये अपचय क्या है? तो जो चीज़ें हमारे शरीर के अंदर से नष्ट होती हैं, क्या जो चीज़ें हमारे शरीर के अंदर से नष्ट होती है, जैसे हम अपशिष्ट पदार्थ को क्या करते हैं, अपशिष्ट पदार्थ को हम निकालते हैं ना, तो उसको वो क्या बोलेंगे? उसको कैटाबॉलिज्म बोलेंगे। क्या बोलेंगे? कैटाबॉलिज्म का मतलब कि अपचय, और जो एनाबॉलिज्म है उसका मतलब क्या? उपचय। तो समझना, फिर से एक बार बता दे रहा हूं कि मानव शरीर में जो जैव रासायनिक क्रियाएं होती है ना, मानव शरीर में जो बायोकेमिकल रिएक्शंस होते हैं, बायोकेमिकल होते हैं ना, उनको क्या बोलते हैं? उनको हम लोग बोलते हैं मेटाबॉलिज्म बोलते हैं, ठीक। और मेटाबॉलिज्म टू टाइप्स के होते हैं, ठीक, ये आपने समझ लिया होगा।
अब जो कोशिकाएं होती हैं ना, सजीवों की जो कोशिकाएं होती हैं उनको क्या कहते हैं, लघु रासायनिक उद्योगशाला कहते हैं। देखो यहाँ मैंने लिखा है कि सजीव कोशिकाओं को हम क्या बोलते हैं, लघु रासायनिक उद्योगशाला। क्यों? क्योंकि इसमें क्या होता है कि बायोकेमिकल एक्टिविटीज़ होती हैं। क्या होती हैं? बायोकेमिकल एक्टिविटीज़ होती हैं, इसलिए उनको हम क्या बोलते हैं, उनको लघु रासायनिक उद्योगशाला बोलते हैं। ठीक है, तो ये क्वेश्चन भी आपसे पूछा जाएगा। इसके अतिरिक्त आप सबको पता होगा कि जितने भी सजीव हैं उन सभी सजीवों में क्या होता है, सभी सजीवों में श्वसन होता है। और श्वसन क्रियाओं में आप क्या जानते हैं, श्वसन क्रियाओं में अगर जैसे हम वनस्पतियों की बात कर लें, पेड़ पौधों की बात कर लें, तो वो क्या करते हैं, वो सी ओ टू को लेते हैं ना, सी ओ टू को लेते हैं और हमें क्या करते हैं, हमें ओ टू देते हैं, ऑक्सीजन देते हैं, है ना। और हम क्या करते हैं, हम क्या करते हैं, ऑक्सीजन को लेते हैं, हम ऑक्सीजन को लेते हैं, सी ओ टू छोड़ते हैं। लेकिन ये जानिए कि जो सजीव है ना, उस सजीवों में क्या होता है, जितने भी सजीव हैं उन सभी सजीवों में क्या होती है, श्वसन की क्रिया होती है। ठीक है, अब देखो एक और बिंदु हमने लिखा है कि जब हम श्वसन क्रिया करते हैं ना, तो जब हम श्वसन क्रिया करते हैं तो उस दौरान क्या होता है कि वसा, कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, इन सब का क्या होता है, विघटन होता है ना। क्या होता है, विघटन होता है। याद रखिएगा श्वसन के दौरान वसा, कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, इन सब का क्या होता है, विघटन होता है। और विघटन होने से हमेशा ध्यान दीजिएगा, जब भी विघटन की क्रिया होगी ना, तो विघटन से ऊर्जा मुक्त होती है। विघटन से क्या होता है बेटा, विघट-, विघटन से ऊर्जा मुक्त होती है। लेकिन जो ऊर्जा मुक्त होती है श्वसन के दौरान विघटन से जो ऊर्जा मुक्त होती है वो किस फॉर्मेट में होती है, वो एटीपी में होती है। किस फॉर्मेट में होती है, एटीपी में होती है। उसको हम क्या बोलते हैं, उसको एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट बोलते हैं। एटीपी का पूरा नाम लिख लेना बेटा, एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट। क्या बोलते हैं उसको, एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट बोलते हैं। किसको, एटीपी को। फिर से सुन लो कि श्वसन के दौरान जो हमारे अंदर वसा, कार्बोहाइड्रेट और प्रोटीन, इन सब का विघटन होता है ना, उसको हम क्या बोलते हैं, उसको हम बोलते हैं एटीपी में ऊर्जा संचित होती है। ठीक है, एटीपी में क्या होती है, ऊर्जा संचित होती है। और आपसे एटीपी का पूरा नाम पूछा जाता है, तो एटीपी का पूरा नाम क्या बताएंगे, adenosine triphosphate. Adenosine, A D A D E N O, adenosine S I N E, ठीक है, ट्राई टी आर और आई और फॉस्फेट, एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट। ठीक है, ये एटीपी का पूरा नाम। इसके अतिरिक्त बेटा और भी जो जीवधारी होते हैं या जीवधारी की और विशेषता देखें तो उन सब में क्या होता है, प्रजनन होता है। प्रजनन का मतलब समझते हैं रिप्रोडक्शन। रिप्रोडक्शन का मतलब होता है कि जब जो भी जीव है ना, उनके अंदर अपने समान संतान उत्पत्ति करने की क्षमता पाई जाती है ना, इसी को हम क्या कहते हैं कि रिप्रोडक्शन बोलते हैं। रिप्रोडक्शन, देखो क्या लिखते हैं, रिप्रोडक्शन लिखते हैं ऐसे, रिप्रोडक्शन कि अपने समान हमने क्या किया, जीव को उत्पन्न किया, तो ये भी सजीवों में पाया जाता है। इसके अतिरिक्त न्यूट्रिशन यानी कि पोषण पाया जाता है ना, पोषण जो जीव हैं वो क्या करते हैं, पेड़ पौधों पे अपना भोजन उनसे प्राप्त करते हैं या उन पे आधारित होते हैं, उन पर निर्भर होते हैं। और जो पौधे हैं वो अपना भोजन जो है आप जानते हैं कि प्रकाश की उपस्थिति में क्या करते हैं, बनाते हैं प्रकाश की सहायता से, फोटोसिंथेसिस।
होता है, प्रकाश संश्लेषण होता है तो अपने भोजन का निर्माण करते हैं। इसके साथ साथ क्या होता है, अनुकूलन होता है। जो सजीव होते हैं उनके अंदर क्या पाया जाता है, अनुकूलन, एडॉप्टेशन पाया जाता है। क्या है, एडॉप्टेशन पाया जाता है। एडॉप्टेशन का मतलब होता है बेटा कि हमारे अंदर ये क्षमता होती है ना कि हम अपने जीवन में संघर्ष कर सकते हैं। क्या कर सकते हैं, जीवन में संघर्ष कर सकते हैं, और संघर्ष के साथ साथ जो भी चीज़ें हैं, संरचना है, कार्य है, इन सब में क्या कर सकते हैं, बदलाव कर सकते हैं। तो इसको क्या बोलते हैं, अनुकूलन बोलते हैं, एडाप्टेशन बोलते हैं। इसके साथ साथ हमारे अंदर उत्सर्जन पाया जाता है कि हम बहुत सारी चीज़ों को क्या करते हैं, बहुत सारी चीज़ें जो हमारे अंदर हानिकारक पदार्थ होते हैं ना, उन सबको हम बाहर निकालने का काम करते हैं, तो उसको क्या बोलते हैं, उत्सर्जन बोलते हैं। और फिर क्या होता है, एक जीवन चक्र पाया जाता है सजीवों में। इसका मतलब कि जन्म होगा, फिर बड़े होंगे धीरे धीरे, फिर बूढ़े होंगे, उसके बाद वो नष्ट हो जाएंगे। इसको कि लाइफ साइकिल होता है, ठीक है। तो बेटा आज की क्लास में हम लोगों ने क्या पढ़ा, हम लोगों ने पढ़ा कि वास्तव में बायोलॉजी क्या है, बायोलॉजी के अंतर्गत हम लोग क्या पढ़ते हैं। बायोलॉजी की टू टाइप्स हमने बताया ना कि बायोलॉजी की दो शाखाएं हैं, एक को जूलॉजी बोलेंगे, दूसरे को बॉटनी बोलेंगे, ठीक है। ये सारी चीज़ें हमने पढ़ा। उसके बाद हमने ये भी देखा कि ये देखो जो हम पढ़ते हैं वास्तव में बायोलॉजी के अंतर्गत, वो क्या पढ़ते हैं, केवल लिविंग थिंग्स को पढ़ते हैं। तो हम कैसे लिविंग थिंग्स और नॉन लिविंग थिंग्स में डिफरेंस कैसे करेंगे, इस बिंदु को भी हम लोगों ने आज पढ़ा। आज की पहली क्लास थी, क्लास आपको कैसी लगी ये ज़रूर बताइएगा। इसके साथ साथ आप लोगों के लिए कुछ काम छोड़े जा रहे हैं, अगर चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा आप लोग, और उसके साथ साथ बेल आइकन को दबा लीजिएगा। अगर आप चाहते हैं कि आप हमारे संस्थान के पेड कोर्स को ले सकें, बाय कर सकें, तो उसके लिए अभी लिंक में आपको क्या मिलेगा, लिंक में आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, सॉरी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिलेगा, उसको Follow करते हुए आप लोग क्या करेंगे, उत्कृष्ट ऐप को Install कर लेंगे। क्या कर लेंगे, उत्कृष्ट ऐप को Install कर लेंगे। और जब उत्कृष्ट ऐप को Install कर लेंगे तो वहाँ जो भी कोर्सेज हैं उनको आप सब लोग बाय कर सकते हैं, ठीक है। तो आज की क्लास में इतना ही, जल्दी मिलेंगे आप सबको एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।